कलर बहुत प्यारा है। पूरे पल्लू पे आ सकते हैं आप, बॉर्डर पे आपको। Hi everyone, welcome to my YouTube channel. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ meesho partywear saree haul. इससे पहले भी मैं meesho saree haul आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, बट आज का हॉल थोड़ा डिफरेंट होने वाला है, बिकॉज जितनी भी साड़ी मैं इस हॉल में शेयर करने वाली हूँ सब मैं वॉश कर चुकी हूँ। सो आफ्टर वॉश रिव्यू दे रही हूँ मैं साड़ी का। बहुत अमेजिंग क्वालिटी है, बिल्कुल भी इशू नज़र नहीं आया मुझे आफ्टर वॉश साड़ी में। कलर भी फेड नहीं हुआ, उनकी क्वालिटी जैसी थी वैसी ही वैसी मेंटेन है। पूरे हॉल में आपको डिफरेंट टाइप की साड़ीज़ देखने को मिल जाएंगी। Dola silk sarees, Ghatchola saree, chiffon, georgette, sequence work saree. So बहुत ज़्यादा ही अमेजिंग सा कलेक्शन होने वाला है एंड ये मेरी टॉप फेवरेट साड़ीज़ है meesho से। सो, अगर आपको इनमें से कोई भी साड़ी अच्छी लग रही है तो आप आंखें बंद करके परचेस कर सकते हैं, बिकॉज मैंने आफ्टर वॉश रिव्यू दे रही हूँ। सो मैं क्वालिटी का भी बोल सकती हूँ कि हाँ बिल्कुल अमेजिंग क्वालिटी निकली है। एंड अगर आपको लिंक नहीं मिलती तो जहाँ पे ऑल प्रोडक्ट लिंक होता है, अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको सारे प्रोडक्ट दिख जाएंगे, अगर वो आउट ऑफ स्टॉक नहीं होंगे तो। इस टाइम मैं कोड भी मेंशन कर दूंगी बिकॉज बहुत सारे प्रोडक्ट आउट ऑफ स्टॉक हो जाते हैं, देन उसके बाद लिंक नहीं मिलती। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करते हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको मेरी सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाए। So without further delay let's start this video. And जो फर्स्ट साड़ी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये एक डोला सिल्क साड़ी है। इसका प्राइस है फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़। इसमें चार पांच कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, red, maroon, lilac, pink, green combination मिल जाएगा आपको। सो, मैंने Maroon Color पिक किया है एंड ये बहुत ज़्यादा प्यारी है, बहुत ही प्यारी है एंड बहुत सॉफ्ट सा फैब्रिक है, बिल्कुल भी आपको ऐसा हार्ड सा फील नहीं होगा। आई थिंक जो Vichitra Silk में जैसा फैब्रिक आता है समथिंग वैसा ही इसका फैब्रिक है और फैब्रिक में शाइन भी मिलती है। साड़ी आपको डोला सिल्क में मिलेगी। सो, पहले तो हम इसके पल्लू की बात कर लेते हैं। सो, ये है हमारा पल्लू एंड ये पल्लू पे आपको पूरा ऐसा जरी वाला वर्क मिल जाएगा एंड इसमें आपको रेड एंड ग्रीन और येलो वाला बीच बीच में ऐसा थ्रेड वाला डिटेलिंग मिल जाएगी जरी वर्क में। एंड यहाँ पे हमें मिलती है बॉर्डर एंड फिर इसके बाद यहाँ पे पूरा आपको जरी वर्क मिल जाता है एंड ये साड़ी पे आपको पूरा ऐसा रोज़ वाला डिज़ाइन मिल जाएगा। ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी, कलर बहुत प्यारा है, Maroon Color है। सो अगर आप न्यू ब्राइड हैं, आपकी शादी होने वाली है, सो आप डेफिनेटली इस मरून या रेड कलर के साथ जा सकते हैं, बहुत ज़्यादा प्रिटी लगता है। नीचे आपको इस तरीके से बॉर्डर मिल जाती है एंड पूरी साड़ी पे आपको सेम ऐसा ही डिज़ाइन मिल जाएगा। बाद ये सेम ऐसा ही डिज़ाइन पूरी साड़ी पे आपको मिल जाएगा। नीचे आपको ऐसी बॉर्डर मिल जाती है एंड ऊपर का एरिया टकिन में आने वाला है। एंड ये है हमारा जहाँ से टकिन वाली साड़ी स्टार्ट होगी। सिर्फ इतना जो पोर्शन है उसमें आपको डिज़ाइन नहीं मिलता, बाकी आपको पूरी साड़ी पे यहाँ पे डिज़ाइन मिल जाएगा। एंड ये है हमारा ब्लाउज़ का मटेरियल एंड इसमें भी हमें बॉर्डर मिलती है। 80 सेंटीमीटर से ज़्यादा ही ब्लाउज़ का मटेरियल है, I think एक मीटर समथिंग का है एंड बहुत ज़्यादा प्यारा है। Maroon Color में ही का जो ब्लाउज़ का मटेरियल मिलता है एंड ये साड़ी बहुत ज़्यादा सुंदर लग रही है। आप देखिए रोजेज़ वाली डिटेलिंग है एंड इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल हैं, सो आप दूसरे कलर्स भी ट्राई कर सकते हैं, बट मैंने सोचा क्यों ना Maroon Color इसमें पिक करें, सो मैंने इसका Maroon Color लिया है। आप साइड में ट्राई ऑन देख सकते हैं कि कैसी लग रही है मुझ पर एंड ट्रस्ट मी गाइज बहुत ज़्यादा ही प्यारी है। नेक्स्ट साड़ी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो अभी ऑलरेडी मैंने पहन के रखी हुई है। ये बहुत प्यारी फ्लोरल रफल पैटर्न साड़ी है। इसमें आपको इस तरीके से रफल वाली डिज़ाइन मिल जाएगी प्लीट्स के वहाँ भी एंड ये अभी जस्ट प्रीवियसली हॉल में मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अगर आपने वो हॉल नहीं देखा तो आपको वो लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पे भी मैं लिंक प्रोवाइड कर दूँगी, तो आप ज़रूर जाके देखिएगा। उसमें आपको रेडी टू वेयर साड़ीज़ मिल जाएंगी MEESHO से। ये रेडी टू वेयर साड़ी नहीं है बट बहुत अमेजिंग क्वालिटी है, जॉर्जेट फैब्रिक है तो अभी समर्स में परफेक्ट रहने वाली है एंड इसका जो लुक है वो बहुत ज़्यादा ही सुंदर आता है। बहुत फ्लोई फ्लोई सी है एंड बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट फैब्रिक है। जॉर्जेट फैब्रिक में कुछ फैब्रिक होते हैं जो दानेदार होते हैं बट ये बहुत सॉफ्ट सा है, इसमें बिल्कुल भी ऐसे आपको दानेदार वाला फील नहीं आएगा, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट सा है एंड इसकी फ्लोरल प्रिंट है तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगी है मुझे। आप ट्राई ऑन में देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसका लुक कितना ज़्यादा प्रिटी आ रहा है। जो पल्लू है वहाँ पे आपको सिंगल एक फ्लेयर मिलती है, लेकिन जो प्लीट्स का एरिया है वहाँ आपको डबल फ्लेयर मिल जाएगी। तो लुक बहुत अच्छा साड़ी का आता है। अगर आपको इस तरीके से साड़ी पहनना पसंद है जॉर्जेट फैब्रिक में एंड रफल वाली, सो आप इस साड़ी के साथ ज़रूर जा सकते हैं। हाईली रिकमेंडेड करने वाली हूँ मेरी साड़ी को, मेरी तरफ से टेन आउट ऑफ टेन है, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। अब है हमारे पास एक रेड Bandhani saree एंड इसमें सिंगल कलर अवेलेबल था। आठ सौ बारह रुपये की मैंने पे की है। प्राइजेस में थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन आ सकता है कॉज मैंने अभी एक साथ ही सारी साड़ीज़ परचेज नहीं की है। इसमें सिंगल कलर अवेलेबल है एंड जॉर्जेट फैब्रिक का है एंड ये बहुत ज़्यादा प्यारी सी Bandhani saree है एंड है ये सुंदर सा बॉर्डर जिसमें आपको सीक्वेंस एंड थ्रेड वर्क मिल जाता है ग्रीन एंड येलो कलर से एंड ये बॉर्डर बहुत प्यारी लगती है। ये साड़ी की आपको तीनों साइड्स पल्लू पे मिल जाएगी एंड ये साड़ी इस बॉर्डर की वजह से बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है एंड बीच में आपको इस तरीके से पूरा ये डिज़ाइन मिल जाएगा एंड ये साड़ी पे आपको सेम ऐसा ही बॉर्डर पूरा मिल जाता है। फुल साड़ी पे आपको ये बॉर्डर मिल जाएगा। ये नीचे का पोर्शन है एंड अभी फॉल लगी हुई है साड़ी में, सो ये नीचे का बॉर्डर है। नीचे आपको पूरा बॉर्डर मिलता है लेकिन जो ऊपर का बॉर्डर है वो सिर्फ आपको यहाँ तक मिलेगा जहाँ से आपका पल्लू स्टार्ट होगा। Then उसके बाद आपको ये ऐसा ही प्लेन मिलने वाला, नीचे पूरी तरह बॉर्डर मिल जाता है, टकिन में नहीं मिलता है। एंड ये इस तरीके से पूरी साड़ी है। इसके साथ हमें जो ब्लाउज़ मिलता है वो ग्रीन कलर का मिलता है कॉन्ट्रास्ट करके एंड ये स्टिच ब्लाउज़ है ऑलरेडी।
सो, इसमें हमें ऐसी बॉर्डर मिली थी जिसे स्लीव्स पे लगवाया है मैंने। सो, दोनों तरफ आपको इस तरीके से मिल जाएगी। एंड ये आर्ट सिल्क फैब्रिक का ब्लाउज़ का मटेरियल था। सो, ये कुछ इस तरीके से है। क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। एट हंड्रेड रुपीज़ के अकॉर्डिंग टॉप नॉच क्वालिटी की है। आप किसी भी पूजा फंक्शन में पहन सकते हैं। न्यूली वेड हैं तो आप स्टार्टिंग में जो रेड एंड Maroon Color पहनना कंपलसरी होता है तब उस टाइम पहन सकते हैं। प्राइस वाइज क्वालिटी बहुत अच्छी है, आप डेफिनेटली इस साड़ी को पिक कर सकते हैं। मेरी तरफ से thumbs up for this saree. And ये मैं वॉश कर चुकी हूँ, सो आफ्टर वॉश भी ये साड़ी की क्वालिटी वैसी की वैसी ही है। अब मैं आप लोगों के साथ एक शिफॉन साड़ी शेयर कर रही हूँ। ये एक भागलपुरी शिफॉन साड़ी है। इसमें भी I think colour options available है, बट वो मोस्टली आउट ऑफ स्टॉक रहते हैं। बट ये कलर मुझे बहुत प्यारा लगा था एंड ये कलर अवेलेबल था तो मैंने यही कलर पिक किया था। ये कुछ इस तरीके से पिंक कलर कॉम्बिनेशन में है। इसमें आपको इस तरीके से पूरा लीव्स वाला पैटर्न मिल जाएगा एंड यहाँ पे आपको इस तरीके से थोड़ा सा फॉइल वाला डिज़ाइन भी मिलता है। सो चलो मैं आपको पूरी साड़ी भी दिखा देती हूँ। एंड इस साड़ी में हमें इस तरीके से पूरा पर्पल कलर का जो पाइपिंग होती है वो पूरे पल्लू पे आपको इसी तरीके से मिल जाएगी फुल। एंड साथ में आपको ऐसे लटकन भी मिल जाते हैं। एंड पूरी साड़ी पे आपको सेम ऐसा ही डिज़ाइन मिलता है। एंड ये बहुत प्यारी शिफॉन फैब्रिक है तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, लाइट वेटेड है। अभी समर में आप छोटे मोटे फंक्शन में भी इसे वेयर कर सकते हैं, बिल्कुल भी आपको गर्मी नहीं लगने वाली। एंड प्लस इसमें जो ऐसा शाइन कर रहा है ना तो ये थोड़ा पार्टी वेयर लुक भी देता है, क्लासी सा लुक आने वाला है साड़ी के साथ। एंड इसके साथ हमें मिलता है ये आर्ट सिल्क का 80 सेंटीमीटर का ब्लाउज का मटेरियल। सो ये कुछ ऐसा है, पूरा प्लेन मिलता है, इसमें आपको कहीं से भी कुछ भी डिज़ाइन नहीं मिलेगी। एंड ये बहुत ज़्यादा प्यारी साड़ी है। शिफॉन फैब्रिक बहुत ज़्यादा लाइट वेटेड होता है, समर्स में आप आराम से इसे वेयर कर सकते हैं। अगर आपको अच्छी लग रही है तो आप डेफिनेटली साड़ी। नेक्स्ट है मेरे पास एक पिंक सीक्वेंस एम्ब्रॉयडर्ड साड़ी। जब मैंने इसे परचेज़ किया था I think इसका प्राइस 1100 था, बट अभी करंटली इसका प्राइस 1400 है। इसमें भी कलर ऑप्शंस अवेलेबल है। I think blue है, ग्रीन है एंड पिंक है। सो मैंने पिंक कलर पिक किया था। एंड अभी मैं आपको इसका पल्लू दिखाती हूँ। सो पूरे पल्लू पे आपको इस तरीके से पूरा वर्क मिल जाता है एंड ये प्यारे से लटकन भी इस पल्लू में लगे हुए मिल जाएंगे। एंड साथ में फिर ऐसी बॉर्डर मिलती है, पूरा की पूरा वर्क आपको यहाँ पल्लू पे मिल जाता है। एंड ये बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है। यहाँ पे भी आपको ऐसा सीक्वेंस एंड थ्रेड वर्क मिल जाएगा।
गोल्डन थ्रेड वर्क के साथ ये पूरी साड़ी मिलती है एंड बीच बीच में आपको इस तरीके से डिज़ाइन मिल जाएगी। ये मैं वॉश कर चुकी हूँ, ये डिज़ाइन नहीं निकली है, लेकिन हाँ ऐसा भी नहीं कि आप इसे ब्रश मारेंगे तो ऑब्वियसली थोड़ा बहुत चेंजेस आएगा। इसे नॉर्मल वॉश करिए, अगर मशीन में भी वॉश करें तो आप माइल्डली करें, बहुत ज़्यादा देर तक ना करें। नॉर्मल इसे ब्रश वगैरह नहीं लगाएंगे तो बिल्कुल एज it is ही रहने वाली है। मैंने इसे वॉश कर लिया है एंड ये अभी तक ऐसी की ही ऐसी है। मैंने इसे करवा चौथ पे वेयर किया था एंड आप देख सकते हैं ये पूरी बॉर्डर आपको ऐसी की ऐसी मिल जाएगी। एंड ये नीचे का पोर्शन है, इसमें फॉल लगी हुई है। सो ये नीचे आपको इतनी बॉर्डर मिल जाती है एंड ऊपर के साइड आपको सिर्फ पल्लू जहाँ से स्टार्ट होता है वहाँ तक बॉर्डर मिलती है एंड उसके अलावा आपको यहाँ पे ये टकिन वाले पोर्शन पे बॉर्डर नहीं मिलती, यहाँ तक आपको बॉर्डर मिल जाएगी। एंड अब बात करते हैं इसके ब्लाउज़ की। तो अब मैं आपको इसका ब्लाउज़ दिखा देती हूँ एंड बहुत ज़्यादा हैवी ब्लाउज़ इसके साथ मुझे मिला था। सो मैंने इसे स्टिच करवा लिया है एंड ये कुछ इस तरीके से फुल वर्क मिला था। फ्रंट आपको ऑलरेडी डिज़ाइन मिल जाता है एंड बैक मैंने कुछ ऐसा वी नेक में रखवाया है एंड पूरा इसी तरीके से आपको डिज़ाइन मिल जाता है। तो हैवी लुकिंग ब्लाउज़ मिलता है, साड़ी भी बहुत ज़्यादा प्यारी है। सो जितने प्राइस अगर फोर्टीन हंड्रेड में भी आपको ये साड़ी मिल जा रही है तो आप डेफिनेटली ले सकते हैं, cause quality and look worth है। इतनी प्यारी लगती है ना ये साड़ी। इसमें कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, मैं उनका लिंक भी आपको दे दूंगी। अगर आपको परचेस करना तो आप डेफिनेटली साड़ी को पिक कर सकते हैं। सो, अब है मेरे पास एक ब्लैक सीक्वेंस साड़ी। इसमें भी I think जब मैंने परचेस किया था तब ब्लैक कलर ही अवेलेबल था, बट अब इसमें कलर ऑप्शंस अवेलेबल है। इसके लिए मैंने पे किए थे एट हंड्रेड रुपीज़ एंड ये जॉर्जेट सीक्वेंस साड़ी है। जॉर्जेट फैब्रिक पे आपको पूरा सीक्वेंस वर्क मिलता है। एंड सबसे ज़्यादा मुझे डिफरेंट ये लगा था कि इसमें पूरी साड़ी पे आपको ब्लैक सीक्वेंस मिलते हैं एंड जो इसके बॉर्डर है उस पर आपको ये सिल्वर कलर के सीक्वेंस मिल जाते हैं जो बहुत ज़्यादा डिफरेंट लगते हैं। एंड ये पूरे पल्लू के तीनों साइड्स पे आपको ऐसा सिल्वर मिल जाएंगे। एंड ये saree full party wear looking है, आप कॉकटेल पार्टी में वेयर कर सकते हैं, रिसेप्शन में वेयर कर सकते हैं अगर आपके वहाँ ब्लैक साड़ी पहनना अवॉइड नहीं करते तो। सो ये पूरी साड़ी आपको यहाँ तक पूरा सीक्वेंस मिल जाता है एंड जो टकिन में जाने वाला है पोर्शन वो आपको ब्लैंक मिलता है। इसमें आपको कहीं पे भी सीक्वेंस वाली डिटेलिंग नहीं मिलती कॉज वो वैसे भी अंदर जाने वाली तो उसका कोई मतलब नहीं है। एंड इसके साथ हमें मिलता है आर्ट सिल्क में ब्लैक कलर का ब्लाउज़ का मटेरियल। ये अभी तक मैंने स्टिच नहीं करवाया है, मैं इसे क्रॉप टॉप के साथ ही वेयर कर लेती हूँ। एंड ये प्लेन मिलता है, आर्ट सिल्क फैब्रिक है, इसमें आपको अस्तर लगवा के इसे स्टिच करवाना पड़ेगा। सो क्वालिटी बहुत अच्छी है। अगर आपको इस तरीके से सीक्वेंस साड़ी पहनना पसंद है, पार्टी वेयर साड़ी आप सर्च करें ना तो आप इस साड़ी के साथ जा सकते हैं, क्वालिटी बहुत अच्छी। अगेन एक रेड कलर की साड़ी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। प्रॉपर जो ब्लड रेड है तो ना वो कलर है एंड नेट की एम्ब्रॉयडर्ड साड़ी है। इसमें कलर ऑप्शंस अवेलेबल हैं एंड इससे तो मैं I think एक साल से वेयर कर रही हूँ एंड इतना वॉश कर चुकी हूँ, इतना पहन चुकी हूँ। आपने भी मुझे किसी ना किसी हॉल में इसे ज़रूर पहने देखा होगा कॉज गर्मी में साड़ी पहनना बहुत दिक्कत देता है। उस टाइम पे मैं ये वेयर कर लेती हूँ, बिल्कुल भी गर्मी नहीं लगती। नेट का फैब्रिक है एंड बहुत ज़्यादा लाइट वेटेड है। इसमें कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, ब्लैक, पिंक, रेड, इतने कलर्स मैंने देखे। I think और भी कलर अवेलेबल होंगे तो मैं उनका लिंक भी डाल दूँगी। सो ये पूरी आपको इस तरीके से थ्रेड वर्क मिल जाता है। पूरी साड़ी पे आपको ऐसा ही थ्रेड वर्क मिल जाएगा, बिल्कुल भी प्लेन नहीं है। फुल साड़ी आपको ऐसे ही थ्रेड वर्क मिलती है। ऊपर नीचे आपको ऐसा बॉर्डर सा मिल जाएगा एंड ऐसा थ्रेड वर्क मिल जाएगा। जो टक इन वाला पोर्शन है वहाँ आपको नहीं मिलती है। ये नीचे का जो बॉर्डर है वो है एंड फॉल लगी हुई है, जिस वजह से आपको ऐसा डार्क दिख रहा होगा। सो ये नीचे का पोर्शन है एंड ऊपर का जो पोर्शन है वो टक इन वाला है, जिस वजह से यहाँ आपको बिल्कुल भी बॉर्डर वाला डिज़ाइन यहाँ तक ही मिलता है, जो पल्लू तक है। एंड उसके बाद आपको पूरी साड़ी ऐसी ही मिलती है। इसके साथ मुझे ब्लाउज़ का मटेरियल अच्छा नहीं मिला था, रेड कलर का था, आर्ट सिल्क का बहुत ज़्यादा ख़राब सा जो फैब्रिक होता है ना वैसा कुछ फैब्रिक था। तो मैंने इसके साथ वेयर करने के लिए एक सैटिन ब्लाउज स्टिच करवाया था एंड मैक्सिमम आपने हॉल में मुझे वो ब्लाउज़ पहने देखा ही होगा। सब लोग उसके लिए लिंक भी मांगते हैं, बट वो मैंने स्टिच करवाया तो मैं लिंक नहीं दे पाती, बट वो बहुत ज़्यादा प्यारा लगता है एंड साड़ी का लुक भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप साड़ी पिक करना चाहें तो पिक कर सकते हैं, कॉज बहुत ज़्यादा ही अफोर्डेबल है। I think four hundred four fifty के रेंज में मैंने ये साड़ी पिक करी थी। ब्लाउज़ के अलावा साड़ी की क्वालिटी बहुत अच्छी है। एंड नेक्स्ट मेरे पास है अगेन एक red sequence work sari and ये Vichitra Silk फैब्रिक की साड़ी है। आप फैब्रिक देख सकते हैं कितना ज़्यादा शाइन कर रहा है। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल हैं। सो अगर आप सोच रहे हैं कि इतने सारे रेड कलर दिखा रहे हैं तो सारी साड़ीज़ में आपको कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे। सो आप अपने अकॉर्डिंग कलर पिक कर सकते हैं। एंड ये वाली साड़ी पे आपको पूरा इस तरीके से बॉर्डर वाला डिज़ाइन मिल जाएगा एंड ये बॉर्डर पे आपको सीक्वेंस एंड थ्रेड का वर्क मिलता है। एंड अब मैं इस साड़ी की जो स्पेशल चीज़ है वो मैं आपको दिखाती हूँ, जिस वजह से मैंने इसे पिक किया था। यानी फुल टू डिज़ाइनर लुक देती है। सो आप देख सकते हैं ये पूरा कट आउट वाला डिज़ाइन है और उसके साथ आपको टेसल्स लगे हुए मिल जाएंगे रेड एंड येलो कॉम्बिनेशन में। सो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट लगी थी मुझे एंड डिज़ाइनर सा लुक दे रही थी। इसमें और भी कलर ऑप्शंस अवेलेबल हैं तो आप दूसरे कलर्स ट्राई कर सकते हैं। पिंक पर्पल वाला कलर ऑप्शन भी है जिसमें आपको थोड़ा कॉन्ट्रास्ट वाला डिज़ाइन मिल जाएगा, येलो भी मिल जाएगा। एंड मैंने red and mustard yellow colour pick किया है, सो आप उस तरीके से देख सकते हैं। एंड यहाँ प्लीट्स के वहाँ पे डिज़ाइन चेंज हो जाता है, यहाँ पल्लू तक आपको यहाँ टेसल्स मिल जाएंगे एंड जैसे ही प्लीट्स आप बनाने का आएगा तो वहाँ पे आपको इस तरीके से प्लीटेड वाला डिज़ाइन मिल जाएगा जो येलो मस्टर्ड कलर में मिलता है। एंड बाकी आपको पूरी साड़ी पे इस तरीके से बूटी वाला डिज़ाइन मिल जाएगा। फैब्रिक बहुत सॉफ्ट है, Vichitra Silk है एंड इस पर शाइन भी मिलती है। ब्लाउज मिलता है हमें मस्टर्ड येलो कलर में एंड इस पे आपको ब्लाउज का डिज़ाइन बना हुआ मिल जाता है।
सो, ये कुछ इस तरीके से बना हुआ मिल जाएगा। नेक का डिज़ाइन है, एक साइड फ्रंट में ये पैच वर्क आएगा एंड एक साइड आपको बैक पे ये पैच वर्क आएगा एंड ब्लाउज़ की स्लीव्स पर लगाने के लिए भी आपको ये वाले डिज़ाइन मिल जाती है। मैंने अभी तक इसका ब्लाउज़ स्टिच नहीं करवाया, जब भी मुझे वेयर करना होता है मैं रेड के साथ ही वेयर कर लेती हूँ। सो अगर आप चाहें तो इसमें कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, आप दूसरे कलर्स भी ट्राई कर सकते हैं। बहुत अमेजिंग क्वालिटी, हाईली रिकमेंड करने वाली हूँ। मैं इसे रेट देने वाली हूँ eleven out of ten, cause ये बहुत ज़्यादा डिज़ाइनर लुकिंग साड़ी है। रेड से हटते हुए अब मैं आप लोगों के साथ एक डिफरेंट से साड़ी शेयर कर रही हूँ। ये I think घाटचोला साड़ी जो बोलते हैं वो है एंड इसमें जो मैंने कलर पिक किया था वो ऐसा कॉन्ट्रास्ट पैटर्न में था। So dark green and light combination, फिर अगेन ग्रीन कॉम्बिनेशन मिल जाएगा। बट ये आउट ऑफ स्टॉक ही है, जब से ये स्टॉक में नहीं आई है, लेकिन आपको प्रॉपर ग्रीन कलर मिल जाएगा, वो अवेलेबल है अभी स्टॉक में, तो मैं उसका लिंक ज़रूर दे दूँगी। एंड ये बहुत ज़्यादा प्यारी साड़ी है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है एंड बिल्कुल भी आपको ऐसा फील नहीं होता कि हैवी सा है एंड आराम से आप इसे पूरा दिन वेयर कर सकते हैं। एंड इस पर आपको पूरा जरी वर्क मिल जाएगा। आप ये देख सकते हैं, ऐसा पूरा चेक्स वाला डिज़ाइन मिलता है, बॉर्डर मिलता है एंड बीच बीच में आपको ऐसा वाला डिज़ाइन भी मिल जाएगा। पर्सनली मैंने इसे कलर कॉम्बिनेशन की वजह से लिया था, बट अभी ये अवेलेबल नहीं है। प्योर जो प्रॉपर ग्रीन कलर होता है ना, इस कलर में आपको पूरी साड़ी मिल जाएगी घाटचोला पैटर्न में, लेकिन अगर आप ऐसी सर्च करेंगे तो ऐसी तो नहीं अवेलेबल है। सो मैं उसका लिंक दे दूँगी एंड ये बहुत ज़्यादा प्यारी है। जो इसका ब्लाउज़ है वो भी ऐसे कॉम्बिनेशन में मुझे मिला था। सो मैंने इसे कुछ सिंपल सा ब्लाउज़ स्टिच करवाया है। फ्रंट में ऐसा लाइट सा पैटर्न था एंड बैक पे ऐसा सिंपल सा ब्लाउज स्टिच करवाया। सेम ऐसे ही फैब्रिक आपको ब्लाउज का मटेरियल मिल जाएगा। सो, इसका जो भी कलर ऑप्शंस अवेलेबल होगा मैं उसके लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप वो परचेस कर। Last but not the least जो मैं साड़ी शेयर कर रही हूँ ये बनारसी वर्क साड़ी है एंड ये भी again red and pink combination में। I think मुझे इसे रेड साड़ी हॉल बोल देना चाहिए था, इतनी सारी रेड साड़ीज़ हो गई मुझे भी पता नहीं था। सो, ये कुछ ये सेवन हंड्रेड की है। इससे प्रीवियसली जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की वो भी सेवन हंड्रेड थर्टी रुपीज़ की थी। प्राइस मैं आपको स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी। सो, ये अगेन इस तरीके से है। अभी जो इसमें पल्लू है इस पे अभी वो रोल पॉलिश होती ना वो नहीं हुई है, जो जिसकी वजह से फिनिशिंग नहीं हुई है, इतने ज़्यादा श्रिंक हो रही है। जब ये फिनिशिंग में हो जाएगी तब उसके बाद ये प्रॉपर हो जाएगी। कॉज मैंने इसे पहन लिया एंड मैंने बहुत ज़्यादा बार इसे वॉश कर लिया, जिसकी वजह से ये वापस से ऐसी ही हो गई है। मुझे वापस से इस पर फिनिशिंग करवानी पड़ेगी। सो ये इस तरीके से पल्लू मिलता है एंड ये है रेड एंड पिंक कॉम्बिनेशन की साड़ी एंड इस पर भी आपको जरी वाली बॉर्डर मिल जाएगी एंड बीच में भी आपको जरी वाले फ्लावर्स मिल जाते हैं एंड गोटा पट्टी वाली डिटेलिंग भी मिली है मुझे ये पूरी साड़ी पे। ये नीचे आपको पूरा ऐसा वाला डिज़ाइन मिल जाएगा। ये नीचे का पोर्शन है, यहाँ फॉल लगी हुई है। सो ये पूरा नीचे का पोर्शन है एंड ये है हमारा टकिन वाला। यहाँ आपको सिंपल ऐसा बॉर्डर मिल जाता है एंड रेड पोर्शन ऊपर मिलता है, पिंक बीच में है एंड यहाँ से हमारा पल्लू स्टार्ट होता है। देन यहाँ तक ही ये गोटा पट्टी वाली डिटेलिंग मिलती है। इसके साथ जो ब्लाउज़ का मटेरियल मिला था वो मुझे मिला था पिंक कलर का एंड वो अभी कहाँ रखा है मुझे बिल्कुल भी याद नहीं है। सो, इस तरीके से पिंक कलर का प्लेन ब्लाउज़ मिला था, उस पर मुझे बॉर्डर मिल गई थी लगी हुई। अगर आपको ये साड़ी अच्छी लग रही है तो ये साड़ी अब भी स्टॉक में है, आप डेफिनेटली इस साड़ी को पिक कर सकते हैं। क्वालिटी बहुत ज़्यादा अमेजिंग है एंड बहुत ही ज़्यादा प्यारी है। मेरे सो, ये था मेरा आज का meesho partywear saree haul. I hope आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं। मैं ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tune, stay healthy and bye bye.